चुल दोस्तो में अमन कमार रेंबो पचिंग सिंटर में आपका स्वागत है तो पिछले वीडियो में हमने परस्टनावली 1.2 के question number 1 को serve कर चुके थे और आज हम परस्टनावली 1.2 के ही question number 2 को serve करेंगे ठीक है तो ध्यान देंगे question number 2 पर आप लोग को बोड़ा स्क्रीन पर question number 2 दिखाई दे रहा हुआ ठीक है question को ध्यान से देखेंगे question में का रहा है question में का रहा है कि पुरांकों के निम्नलिखित यूगमों के HCF और LCM ग्यात किजिए तथा इसकी जांच किजिए कि दो संख्याव का गुरनफल बरावर HCF गुड़े LCM है ठीक है तो बारी बारी से हम question को शुर्भ कर रहें आप लोग बढ़िया से ध्यान से देखेंगे question number 1 question number 1 question number 1 में दिया है question number 1 में दिया है कि 26 और 91 26 और 91 ठीक है इत दोनों का क्या गयात करना है HCF और LCM गयात करना है और इसके जाच्च करना है कि दो संख्याव का गुड़न फोल जो है यह बराबर जो है एसी एफ और एलस्यूम के बराबर होता है तो आप लोग को मैंने पिछली विडियो में गुड़नखंड करने का तरीका भी बताया था गुड़नखंड कैसी कि जाता है तो दिखिए यहां पर कितना 26 है और यह क्या 51 लिख सकते हैं उसी तरह से 91 है तो 91 कभी गुड़नखंड कर सकते हैं एकानवे का करेंगे कितना सोगा साथ से साथ से करेंगे तो कितना बार में तेरा बार में यानि एकानवे का गुड़न खंड अगर कर सकते हैं तो एकानवे बराबर साथ गुड़े तेरा तो यहां पर हम डैरेक्ट यह रख कारे में किया जाएगा ठीक है एक्जाम में इस तर तो लिखेंगे हैं 26 और 26 और 26 और है कानवे का होता है महत्म समपर्थक जो होता है इस तरह का अगर कोशन में दिया रहे हैं कि इस तरह से न के दोनों में क्या चा जीसे कर Middle is , the meantimeפר को हान का में मतलब यह है कि दोनों में एक जैसे है खोता है DO में क्या है देखे 15 के मिल नहीं इसमें स्कस्राइब अनकार दोर का जोड़ा लग गय गए तो उसमें एक बाहर निकाला जाता है कहाने क्या मतलब है कि 13 गोल वी 3 गोल गषें गए और कोई मिल रहा है दू है दूइसमें नहीं है इसमें साथ है इसमें साथ है नहीं तो इसका हैस गया कितना सिपया किटना अचैंश दफ कि है है मी आधर्ज ऑनफित ग्याद करना तो येल झाद करने का नगे दम्हाता पीटफने सबसे असान पर सबसे ऐसाँ बी कि से मैं बता रहा हूं कि LCM हमें ग्याद करना हैं तो सबसे पहले जो HCF निकाले हैं ठीक है तो HCF कितना है तेरा लिखेंगे गुड़े अब देखेंगे कि जिसका जोड़ा लगा है उस पर थोड़ा सा भी ध्यान नहीं देना है क्योंकि जोड़ा लगा था हम पहले ही बताएं क तो जो जोड़ा नहीं लगाया तो उसको गुड़ा में लिख देंगे कहाने का मतलब है कि जितना HCF आया है उतना और जिसका जोड़ा नहीं लगाया उतना का गुड़ा नफल कर देंगे तो जितना आएगा तो वही हमारे क्या होगा LCM ठीक है तो 13 दूनी 26 और 26 में 7 से करे तो हमारे LCM कितना होगा 182 और SCF कितना हुआ 13 अब यहां बात करें कोर्षन में बोला है कि जांच करना है कि जांच करना है कि दो संख्याओ का गुड़न फल्ड जांच में करना है कि दो संख्याओ का गुड़न फल्ड बराबर LCM गुड़े HCF ठीक है कि जेन धूर्ड बीया कीजिए कि हम है जांच करना है कि दो संख्याओ का गुड़न फल्ड अगर ISan एक तरफ करेंगे और यह संख्याओ का इन सीम जीतना है गष्पाण दोनों का इस सेड में गुड़ा करेंगा अलग और इसका गुड़ा करेंगे अलग और दोना तर और आ रहा है कि नहीं तो दो संख्या का गुड़न भल कहाने का मतलब है दो संख्या आमारे कौन-कौन था जिसका स्था और लिख देंगे और सब्सक्राइब करेंगे और इसको 182 में 13 तो जब गुड़ा करेंगे हम लोग तो गुड़ा करेंगे तो आएगा इसका गुड़ा करेंगे तो हो जाएगा कितना तो यहां पर देखिए आप लोग तो पुष्टी ओगया यहांसी एक और सिख यहां पर आप आप लोग मिलता है कि जब या जांच करेंगे किसी भी संखिया का अगर सील कि करेंगे यह सही है और यह सही और नहीं आता है तो समझ लिजीए कि कहीं न कहीं हमारा गड़बड हुआ है कहीं गलती है तो यहां तक हम लोग का जितना भी बनाया है वो उतना तक सही है जो दोनों तरफ देखेंगे यहां से कहने का मतलब मान लेजीए आप लोग इग्जांम में बैठें और इक्जां में कोर्शन बनाए ह है सही है कि गलत है तो इस तरीका से भी वह ही पर जाच कर सकते हैं आप लोग को इंसर देखनी की कोई जरूरत नहीं है चलिए आते हैं को सबस्क्राइब को सबस्क्राइब करना है कि 510 और कुड़न खंड करेंगे 510 दो से कटाएंगे 255 बार में कट गया ठीक है फिर इसको करेंगे तीन से तीन से करेंगे तो तीन अमाठी 24 और तीन पाचे 15 यह करेंगे 5 से 5 से करेंगे तो आज चेकां 5 और 5 सते रहते से तो 510 को कैसे दिख सकते हैं यहां पर ध्यान देंगे 510 का गुर्ण खंड करेंगे तो 92 का करेंगे तो सबसे पहले कितना 2 से ठीक है 46 बर में गया फिर 2 से 30 बर में ठीक है तो 92 को कैसे लिख सकते हैं ै 2 गूडे 2 गूडे सकती हैं तो सब्सक्राइब का घरनध्र है यहां सब्सक्राइब recording क॑नि आरो यहां दो अब नियुक्ण को पिछले उम्हें सब्सक्राइब adjustable पिछले वीडियो में अब बन्लस किया जाता है कुरा हो गया और अब बात रहा कि HCF निकानने का है, तो HCF निकानने का क्या है कि जो दोनों में मिल रहा है, जो दोनों में उभैनेश्ट बुड़न खंड है, वही HCF होता है, तो दोनों में देख रहे हैं कि दोनों में क्या मिल रहा है, इसमें दो है, ठीके, इसमें दो है, मिल रहा है, दो गुदु है, तो जोड़ा कितने का लगता है का दो का लगता है तो यहां मत मदड़ी के दो दो मिल रहा है अब यह थी क्वरा दो दो भाट की हारोर्थ व्शेस exists 510 और कि व aucunनो में क्या मिल रहा है ने का गुफ है यह यूप कि僕 कि- इल्सीम कितना हो जाएगा पांस सो दॉस और बानवे का हम क्या बोलाएं इस इल्सीम ग्याद करने के लिए जो एस सेफ आया है कितने सेफ हमारा आया है दो ठीक है दो आया है अब क्या करेंगे कि आयाया है उसका आब देखिंगे कि जो गुड़ान खंड के हैं देनके जैन के जो निपनेकर देना है तेन गुड़े पंच गुड़े 17 गुड़े 2 गुड़े 23 our इस सब कोशन में दिया है कि इसका जांच भी करना है ठीक है तो जांच करेंगे दो संख्याओ का गुड़न फल यहां पर लिखेंगे जांच दो संख्याओ का गुड़न फल दो संख्याओ का गुड़ान भल बराबर LCM गुड़े HCM तु यहां पर ध्यान देखेंगें कि दो संख्या मारे कौन कौन है दो संख्या कौन कौन हैं 510 और 92 है यह ना दूनों में क्या है 510 और 92 है दो संख्या है तो 510 गुड़े 92 बराबर, LCM, LCM कितना है है हमारा, 13,460, और फूड़ी SCF, SCF कितना है है, 2, ठीक है, तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे, दुनों तरफ गुड़ा करेंगे, तो 510 और 22 में गुड़ा करेंगे तो 46,920 ठीक है 46,920 और इधर भी गुड़ा करेंगे करेंगे 0, 6 दुनी 12, 2, 4 दुनी 8, 1, 9, 2 ती आई 6, 2 दुनी 4 ठीक है दो न तरफ कर लिए तो इधर भी 6,920 उधर भी 4,920 तो देखेंगे कि LHS बराबर LHS बराबर कहा गया? RHS ठीक है तो यहां हमारा जाच हो गया चलिए कोर्सन नमर 3 कोर्सन नमर 3 में दिया है 336 और 14 इसका LHS पर LCM गयात करना है दूसी तरह से 336 का यहां प्रथ्यान देंगे 336 का गुड़न खंड करेंगे ठीक है? सबसे पर दियान देंगे 2 से कटाएंगे 1,4,8 168 बार में फिर 2 से करेंगे 2,8,14,24,8 फिर 2 से करेंगे 6,2,14 बार में कटेगा फिर 2 से करेंगे 32,8,13 बार में गया फिर 3 से कटाएंगे 3,7,0 अब कटेगा आगे? नहीं तो देखिए तो 336 को हम कैसे लिख सकते हैं? 336 को लिख सकते हैं, गुरन खंड करेंगे, तो दो गुड़े, दो गुड़े, दो गुड़े, तीन गुड़े, साथ, यानि दो गुड़े, दो गुड़े, दो गुड़े, दो गुड़े, तीन गुड़े, साथ, लिख सकते हैं, क्यों, तो गुड़ा को गुड़ा करेंगे, तो 336 आएगा अब चववन का चववन का भी गुलन खंड करेंगे ठीक है तो यहां पर ध्यान देंगे चववन का गुलन खंड कर रहा है दोस्टे करेंगे ठीक है 27 पर में क्या फिर तिन से करेंगे करेंगे ठीक है एक हर तो इसका पुर्णene खंड किए तो कितना इंहाओ हो गया दो गोडे टीन मुरे समय प्लुक्राइब थीए क्लिक प wanderl या टारी अधो यहीट100 आधो आधो बुड़ा करेंगे तो हो जाएगा दो यहां पर ध्यान देढेंगे हैं कि हम बार बर बता रहा हैं कि जो दोनों में मिलता है तो यहांपर ध्यान देड़ी जोड़ी लगएगा है इसम में तो यहां पर ध्यान देखें बहुत तो यहां पर ध्यान देखे हें ब्यनिन चाहरें जर्व बार बता रहें-टानलाथ है दुओं का जुड़ा लगता है तो एक बाहर निकलता है क्यों लेगों, तो इसमें से दूने का जुड़ा लगा तो यह गों हो Parece you में तो कितना हो जाए तीन दुनी शाओ यह कितना हुआ शाओ और LCM जब निकानला है LCM 336 और जबन का तो क्या होता है जो मिला है उसको ध्यान अभी नहीं देंगे यह डिलेक्टली उसको देखना ही नहीं है जो HCF आया है HCF को लिखेंगे HCF कितना है 6 फिक है शो गुड़े अब देखने कि जो जोड़ा लग गया उस पर थोड़ा सा भी ध्यान में देना है कौन-कौन जोड़ा नहीं लगा तो दो गुड़े दो गुड़े साथ गुड़े तीन गुड़े तीन इसको भी सांथ में गुड़ा मिले दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े साथ गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन और यह सब क्या करेंगे गुड़ा करेंगे तो आप दो ध्यान से यहां के बाद में घ्यान देंगे हम लोग कि अब हमें जांच करना है जांच करने का जो दोनों को संफोल किया है उसी तरह से जांच भी करना है तो दिखेंगे जांच दो संख्याओ का गुड़न फल बराबर दो संख्याओ का गुड़न फल बराबर LCM गुड़े HCF तो दो संख्याओ आमारा काउंट काउं है 336 और 353 और 354 दोनों तरह गुड़ा करेंगे तो गुड़ा ठोगया दो संख्याओ को गुड़न फल के रूप में लिख दिए और LCM LCM इसका कितना है 324 अगुड़े HCF HCF कितना है इसका 6 ठीक है अब क्या करेंगे यह दोनों का दोनों तरफ गुड़ा करेंगे यहां तक आप लोग ध्यान देजिएगा ठीक है तो गुड़ा करेंगे तो वहां पर 336 और 24 है और उसमें 324 और 6 दोनों तरफ गुड़ा करेंगे तो जो गुड़ा करेंगे हम लोग इधर आएगा 18144 और इधर भी गुड़ा करेंगे तो आज आएगा 18144 ठीक है आप लोग गुड़ा करके देख लिजिएगा यह इतना ही है तो इधर इलेचेस बराबर अरेचेस ठीक है एलेचेस जो है आरेचेस के बराबर आगे तो हमारा जाच हो गया ठीक है जड़ी आते हैं आप कोसर नमर तीम क्यों आते हैं तो पहला जो कोशन है पहला कोशन में बोला है कि 12 15 और 21 ठीक है कर रहे कि अभाज गुड़ान खंड विद्धी द्वारा निपने लिखित करें एसी एप और लसी इंग्याद किजिए ठीक है तो यहां पर ध्यान नेंगे अभाज गुड़ान खंड आप लोग को पता होगा कि अभाज गुड़ान खंड कैसे किया जाता है तो यहां पर ध्यान एक बारा है तो बारा का अभाज गुड़ान खंड करेंगे तो कितना हुआ दो गुड़े दो गुड़े तीम हो जाएगा दो गुड़े दो गुड़े तीम ठीक है पंदरा का करेंगे तो कितना हुड़ ठीक है तीन गुड़े साब अब यहां पर द्याननाएंगे HCF का बात रहा है तो HCF आप लोग को बता होगा HCF 12,15 और 21 कितना हो जाएगा देखेंगे तीनों में क्या मिल रहा है तो तीनों में इसमें दू है इसमें दू है नहीं है इसमें भी दू नहीं है तीनों में आप लोग देख कर रहा है यह क्या मिल रहा है तीन तीन मिल रहा है तो यह सीफ हमारा कितना हुआ है तीन ठीक है अब LCM ग्याद करना है LCM 12,15 और 21 का ठीक है तो जब LCM ग्याद करना है तो LCM ग्याद करने से पहले जो सबसे पहले क्या करते हैं कि जो मिला है उस पर ध्यान भी नहीं देंगे LCM निकालना देगा तो जो मिला है तीन मिला है तो तीन पर ध्यान नहीं देंगे उसके बाद में जो तीन के बाद जो संख्याइज में बचाए कौन कौन दो दो है तो दो गुड़े दो इसमें क्या बचाए पांच इसमें क्या जोड़ा नहीं लगा था साथ ठीक है अब इस सब को क्या करेंगे गुड़ा करने और गुड़ा करने के बाद जितना आएगा वही हमरा क्या हो ज अब आते हैं कोशन नमबर टू पर कोशन नमबर टू में बोला है 17,23 और 29 इस सब्सक्राइब करना है HCF और LCM गयात करना है तो यहां पर ध्यान देंगे आप लोग कि 17 कामकुर अंखंड कर सकते हैं एक गुड़े 17 ठीक है एक गुड़े 17 23 का गुड़न कर सकते हैं एक गुड़े 23 29 का गुड़न कर सकते हैं एक गुड़े 29 कर सकते हैं तो अब देखिए HCF हमें गयात करना है HCF क्या? HCF गर गयात करना है HCF 17,23 और 29 कितना हो जाएगा? 3-aurus में जो मिल रहा है. 3-aurus में क्या मिल रहा है?rons एक मिल रहा है. तो हमारा क्या हुआ है? JCF कितना हो गये? 1-. ठीक है, अब LCM ग्याद करना है. LCM 17,23 और 29 का तुद्धान ने मिलай. कि जो मिला है, वोह तो लिख लिए. अब जो नहीं मिला है जिसका जोड़ा नहीं लगा है यानि किनों में नहीं है तो कौन कौन है 17 तेईस उन्तिस तो गुड़े एक गुड़े 17 गुड़े 23 गुड़े अंतिस ठीक है यहां पर द्यान देजे कि एक आगे आंदर है तो सब में जोड़ा नहीं लगा है कि इसका इसमें 17 गुड़े 17 गुड़े गुड़े 23 गुड़े 29 तो हमारा हो जाएगा 11,349 गुड़ा करेंगे तो इतना ही पाइदा है तो हमारे HCF कितना होगे एक और HCM कितना होगे 11,349 ठीक है अब आते हैं पोस्टन अवर तीन का 8,9 और 20 ठीक है 8,9 और 20 इसका HCF और HCM ग्याद करना है तो बताइए आप लोग कि 8 का हम गुड़न खंड कर सकते है ना 8 का गुड़न खंड करेंगे तो कितना होगे दो गुड़े 2 गुड़े 2 हो जाएगा 9 का कैसे कर सकते हैं 3 गुड़े 3 कर सकते हैं और 25 का कैसे कर सकते हैं पांच गुड़े कर सकते हैं ना अब यहां पर आप लोग ध्यान देंगे कि HCF हमें ज्याद करना है कि HCF 8,9 और 25 तो 3 में देखेंगे कि 3 में क्या मिल रहा है इसमें 2 है इसमें 3,3 है इसमें 5,5 है कोई मिल रहा है नहीं मिल रहा है जब नहीं मिलेगा या लास्ट में में भी एक गुड़ा एक लिखके भी दरसा सकते हैं जिसे या एक नहीं भी लिखेंगे तो यहां पर हम लोग को समझना जरूरी है कि जब तीनों में नहीं मिलेगा इस हम लोगे हम लोग हम दर्शादेंगे तो परत्यक्षिप सो दिखाई देगा लेकिन जब हम दर्साइंगे नहीं और देखेंगे कि संख्या और एक के अलाबा और भी जो है नहीं मिलता है तो तीनों में अगर संख्या दिकते हैं कि नहीं मिलता है तो उसको एक क्लिक दिया जाता है कि उसका एक कितना हुआ एक तो यहां पर ध्यान देंगे कि लाश में हम अगरहें मिलता है तीनों में नहीं मिलता है कि अलग अलग संख्या रहता है और तीनों का अभैनिस्ट गुनन खान्द नहीं मिलता है एक के अलावा, तो सिधी क्या करते हैं, कि सभी संख्या को आपस में गुड़ा कर देते हैं, ठीक है, कहाने का मतलब याड़ा है, यहां से भी आप लोग देख सकते हैं, कि एक एक जब मिला था, तो इसके अलावा और क्या बाकी रह रहा है, ऐसा बाकी रह रहा है ना, तो इस आरदोनी हाठ वजाएगा गुड है ती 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 रिके नव गुडे पाछा अचीश और इस सब कर गुडा कर देंगे तो गुडा करेंगे तो अमरे कित्ना वजाएगा अचीश सवाठी दू-स वाद दू-सव में नौ से खरेंगे तो 9 दूनी आठारा सो एंसर यानि एस सेम कि कितना हुआ है तो ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक बन रही है हमारे साथ और करें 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 करें